दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अब आप अपने एंटीने के वायर में कनेक्टर को कैसे सही तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने गलत तरीके से कनेक्टर को अपने एंटीने के तार में कनेक्ट किया, उसे एलएनबी में लगाया या सेटअप बॉक्स में लगाया, तो आपका सेटअप बॉक्स पूरी तरीके से डेड हो जाएगा, यानी आपका सेटअप बॉक्स जल जाएगा। या आपने एलएनबी में लगाया तो आपका एलएनबी और सेटअप बॉक्स दोनों खराब हो जाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम साहिल है और आप देख रहे हैं Sahil channel list YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं आपको इस चैनल पे बताऊंगा कि सही तरीके से दोस्तों कनेक्टर कैसे कनेक्ट करें अपने एंटीने के तार में, और दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कौन सा कनेक्टर आपके लिए बेस्ट होगा। वीडियो शॉर्ट होगी और इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, तभी दोस्तों आप अपने घर पे बिना किसी टेक्नीशियन को बुलाए बड़े आराम से कनेक्टर को कनेक्ट कर पाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ लोग कनेक्टर को कुछ इस प्रकार से एंटीने के वायर में डालते हैं। तो दोस्तों ऐसे करने से आपका सेटअप बॉक्स डेड हो जाएगा। लेकिन दोस्तों सही तरीका क्या है, वो तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों आइए सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा दूं, हमारे पास बहुत सारे कनेक्टर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे और बहुत सारे मॉडल के कनेक्टर हैं, बहुत सारे, जैसे कि ये वाला जो कनेक्टर आप लोग देख सकते हैं, ये जो कनेक्टर है दोस्तों ये Videocon, Sun Direct, Tata Sky, Dish TV में लगता है। और इस कनेक्टर को दोस्तों अक्सर मशीन से लगाया जाता है। तो दोस्तों ये कनेक्टर थोड़ा महंगा भी मिलता है, 15 से 20 रुपए का मिलता है। और इस कनेक्टर को अगर आप लगाना चाहेंगे तो भी नहीं लगा पाएंगे। दोस्तों इसको हम रख देते हैं यहाँ नीचे दोस्तों। और अगले जो कनेक्टर हमारे पास आते हैं यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये वाला जो कनेक्टर है दोस्तों, आ, सबसे पहले ये देखिए आर rg 59 ये कनेक्टर बोलते हैं इसे। ये कनेक्टर पतला होता है। अगर आपका एंटीने का वायर पतला वाला है तो दोस्तों आपके पास ये लगेगा कनेक्टर। अगर दोस्तों आ, ये आपका जो वायर है मोटा है तो दोस्तों ये वाला कनेक्टर लग जाएगा। लेकिन दोस्तों अक्सर मार्केट में ये वाला कनेक्टर आप खरीद के लेके चले आते हो तो दोस्तों काफ़ी दिक्कतें बढ़ जाती है। ये कनेक्टर आप लोग ध्यान से देख लीजिए, यही वाला कनेक्टर है दोस्तों। मैं मना करता हूँ ये वाला कनेक्टर आप लोग मत खरीदिएगा। लेकिन दोस्तों थोड़ा एक छोटा सा मैं एड ब्रेक लूँगा। दोस्तों अगर आप हमारी इस वीडियो को लाइक करते हो और चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करते हो, सबसे पहले एक प्यारा सा कॉमेंट करते हो तो दोस्तों आपको मिल सकता है ये वाला एच डी वाला सेटअप बॉक्स बिल्कुल फ्री में। तो आइए दोस्तों हम आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको कनेक्टर को लगाना है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हमारे पास ये वायर है और ये आप लोगों को दिखाने के लिए दोस्तों मैंने काट रखा था। लेकिन दोस्तों यहाँ पे इस वायर को मैं पिलास के माध्यम से दोस्तों बिल्कुल अच्छी तरीके से काट दूंगा। ये दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, ये देखिए आप लोग, ये देखिए कट गया और इसको मैं यहाँ से फेंक देता हूँ। अब दोस्तों मेरे पिलास का काम ख़त्म हो गया। अब दोस्तों आपको लेना है घर में सब्जी काटने वाली एक चाकू। चाकू दोस्तों किसी प्रकार की हो सकती है, किसी भी तरह की हो सकती है। चाकू से आपको थोड़ा सा आपको वायर को काटना है, ये देखिए इतना, ठीक है। अगर ज़्यादा भी कट जाए कोई दिक्कत नहीं, बाद में पिलास से मैं बताऊंगा कि कैसे मैं ज़्यादा ही काट के दिखा रहा हूँ आप लोगों को, ताकि दोस्तों आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, इस चीज़ को, इस पॉइंट को आप लोग ध्यान से देखिएगा, इसको अच्छी तरीके से काटना है और बहुत प्यार से, आप दबा के नहीं आपको इसको घुमाना है, बड़े प्यार से आराम से आपको इस वायर को आराम से यहाँ से काटना है, ये देखिए। और उसके बाद से ये जब कट जाएगा दोस्तों, उसके बाद से आपको गोल गोल इसे घुमाना है। ये देख सकते हैं गोल गोल आप इसे घुमाएंगे ये निकल जाएगा। याद रखिएगा दोस्तों यहाँ से कुछ बाल बराबर तार भी होते हैं, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे जो बाल बराबर तार होते हैं, इन तार पे आप लोग देखिएगा कि ये जो ये वाला लंबा वाला है इस पे जाके चिपके ना, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इस चीज़ को आप लोग ध्यान से देखिए। आप लोग यहाँ पे ये देखिए, इस चीज़ को दोस्तों आपको ऐसे कर देना है, ऐसे जैसे सब्जी छीलते हैं वैसे हल्का सा आप ऐसे कर देंगे तो ये पूरा वाइट वाला दिखने लगेगा और यहाँ पे कोई तार चिपकेगा नहीं। अब दोस्तों आपको जो कनेक्टर लेना है, ये वाला कनेक्टर लेना है दोस्तों, ये बहुत ही बेहतरीन कनेक्टर होता है, ये देख लीजिए आप लोग। ये है दोस्तों R G fifty nine, R G R G R G six है, सॉरी आर जी सिक्स है, और जो केबल है आर जी सिक्स का ये केबल हमारे पास है। और दोस्तों इसको हम यहाँ पे डालेंगे, ये देखिए ध्यान से आप लोग, ये मैंने डाला और इसको बड़े प्यार से हमें जगह बनाना है यहाँ पे। और ये देखिए जगह बन चुका है दोस्तों यहाँ पे। अब वही पिलास लेंगे, अब पिलास को दोस्तों ऐसे करेंगे और यहाँ पे दोस्तों हम इसे डालेंगे, ठीक है, यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। अब इसको दाबेंगे, देखिए ध्यान से देखिए। अब दोस्तों पा सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के जरिए से फुल एचडी वाला सेटअप बॉक्स बिल्कुल फ्री में। दोस्तों आप देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे हमारे पास जो ये है ये लग गया है, लेकिन दोस्तों ये इतना बड़ा कंडीला थोड़ी काम आएगा। अब दोस्तों एक काम करेंगे हम, यहाँ पे इस कंडीला को हम काटेंगे, यानी इस वायर को हम काटेंगे। और इस वायर को काटने के लिए बस इसके बराबर ही वायर रखना है। ये देखिए आप लोग देखिए ध्यान से, ये देखिए वायर कट गया। अब हमारा ये जो कनेक्टर है अच्छी तरीके से लग गया, ध्यान से देखिएगा आप लोग, ये अच्छी तरीके से लग चुका है हमारा वायर। ये देखिए आप लोग स्पष्ट एकदम साफ दिख रहा है। लेकिन दोस्तों एक गलती हो गई, हमें इसे निकालना होगा। हमें इसको टाइट करने के लिए ये वाला जो है छल्ला इसमें डालना होगा। इस छल्ले को हमने डाला और फिर मैं यहाँ पे इसको लगाता हूँ, ध्यान से देखिएगा आप लोग, दोस्तों वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, इस वीडियो को लाइक किए बिना आप रह नहीं पाओगे, क्योंकि दोस्तों इससे आपका सेटअप बॉक्स जलने से बचेगा, ये मेरी गारंटी है। लेकिन दोस्तों ये देखिए, अब आप इसको इस छल्ले को यहाँ से पिलास से पकड़ें, ये देखिए पिलास से आपको यहाँ से पकड़ना है, ठीक है, इसको पिलास से पकड़िए आप, ठीक है, ये हल्का सा मुड़ गया, ठीक है। अब इसको इतना टाइट पकड़िए आप, ये देखिए ऐसे पकड़े रहिए, ठीक है, ये आप लोग देख लीजिए, ऐसे पकड़े रहिए और उसके बाद से ये देखिए ये मुड़ गया और ये एकदम पूरा अच्छी तरीके से पकड़ चुका है और इसको हम पिलास से दाब देंगे। ये है दोस्तों सही तरीका। देखिए एकदम प्रॉपर प्रोफेशनल तरीके से आपका जो ये वायर एंटी एंटीने का वायर है, ये connector है, ये कनेक्ट हो चुका है। और कुछ इसी प्रकार से दोस्तों आपको अच्छी तरीके से इसे कनेक्ट करना है, बड़े प्यार से कनेक्ट करना है दोस्तों। और देख सकते हैं इसके अंदर भी मैं आप लोगों को क्लिक करके दिखा देता हूँ, इसके अंदर भी एकदम स्पष्ट रूप से सब कुछ क्लियर दिख रहा है कि इसमें वायर नहीं चिपका हुआ है। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं। अब दोस्तों आइए कुछ और भी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बता दूँ। सबसे पहले दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करते हैं और सबसे पहले और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं सबसे पहले और प्यारा सा कमेंट सबसे पहले करते हैं तो दोस्तों आपको मिल सकता है फुल एचडी वाला सेटअप बॉक्स। इसको तो मैंने बता ही दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, कनेक्टर मैंने नीचे रख दिया, यहाँ पे ये वाले कुछ कनेक्टर हैं। दोस्तों आपको ये कनेक्टर नहीं लेना है, ये जो एल्युमिनियम टाइप का होगा, जब हाथ में आएगा आपके तो आपको एकदम पता चल जाएगा कि ये एल्युमिनियम टाइप का कनेक्टर है। इस कनेक्टर को नहीं लेना, ये कनेक्टर ऊपर से दोस्तों एक दो बार आप घुमाओगे तो ये टूट जाएगा, तो ये बेकार होता है। दोस्तों मैंने कौन सा कनेक्टर लगाया है ये चीज़ आप लोग देखिए सबसे पहले ध्यान से। हमने लगाया है दोस्तों स्टील वाला कनेक्टर। देखिए इसमें और उसमें बड़ा ही फ़र्क है दोस्तों, मैं उसको एक बार और दिखाता हूँ दोस्तों। ये देखिए, ये देखिए नीचे वाला कनेक्टर, ये वाला आपको नहीं खरीदना है दोस्तों, ये बात ध्यान रखिएगा। आपको खरीदना है ये वाला कनेक्टर, स्टील वाला। तो स्टील वाला का लॉन्ग लाइफ रहेगा, स्टील वाला ज़्यादा चलेगा। ये ऊपर वाला दोस्तों बेकार होता है कनेक्टर। बाकी दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा, अपना प्यार अपना आशीर्वाद जरूर बरसाइए दोस्तों। मैं मिलूंगा अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।